हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। एंड आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इस compact का review. एंड ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करने वाली हूँ, स्पेशली मैं आपको बताने वाली हूँ इस compact को मैंने क्यों चूज़ किया, क्योंकि मैं lyon beauty USA के बहुत सारे प्रोडक्ट को पहले भी यूज़ कर चुकी हूँ, आप लोगों के साथ review भी शेयर कर चुकी हूँ, तो मुझे काफ़ी ट्रस्ट है उस ब्रांड पर। एंड काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाते हैं, तो बजट फ्रेंडली होते हैं और काफ़ी नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ बने होते हैं। तो फिर मैंने compact भी इस बार इसी ब्रांड का लिया है और इसे मैं यूज़ भी कर चुकी हूँ काफ़ी टाइम। तो अभी आपके साथ इसकी पूरी डिटेल मैं शेयर करूँगी, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो ये है कुछ इस तरह की आउटर पैकेजिंग, काफ़ी इंप्रेसिव सी पैकेजिंग है, क्यूट सी छोटी सी पैकेजिंग है। तो ये एक पॉकेट फ्रेंडली है और ट्रैवल फ्रेंडली है, because आप इसे कहीं पे भी लेके जा सकते हैं, आप अपने ब्यूटी बैग में डाल के, क्योंकि काफ़ी छोटी सी पैकेजिंग है। एंड अगर प्राइस की बात की जाए तो सबसे पहले अटेंशन जाती है प्राइस की तरफ कि कितना प्राइस होगा इसका, महंगा तो नहीं है। तो बिल्कुल भी महंगा नहीं है, टू फोर्टी नाइन रुपीज़ यहाँ दिए गए हैं, लेकिन ये आपको मार्केट मैंने जैसे ऑफलाइन परचेज़ किया तो वन एटी फाइव में मुझे मिला है। I don't know कि ऑनलाइन भी है, फ्लिपकार्ट पर मैंने इसे देखा था तो ऑनलाइन भी मिल जाएगा आपको टू हंड्रेड टू थर्टी तक में ही आपको मिल जाएगा, कुछ ना कुछ डिस्काउंट रहता ही है। और लेकिन मुझे ऑफलाइन मिला है वन एटी फाइव रुपीज़ में। और ये थ्री इयर्स की लॉन्ग शेल्फ लाइफ के साथ आता है। वैसे ये compact powder ना कभी ख़राब नहीं होते हैं। और अगर बात की जाए इसके इंग्रेडिएंट की, तो यहाँ इसके बैक साइड में सारे इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं कि इसके अंदर कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं। इसे यूज़ कैसे करना होता है, तो compact को बेसिकली थ्री टाइप से यूज़ कर सकते हो आप। मोस्ट ऑफ की compact का यूज़ क्या होता है, बेसिकली compact का यूज़ होता है हमारे मेकअप को सेट करने के लिए। और अगर हमारी स्किन ऑयली है, ऑयली होने की वजह से हमारा जो मेकअप है ना वो बड़ी जल्दी रिमूव हो जाता है। तो अगर आप एक अच्छा compact यूज़ करते हो तो उसे लॉन्ग लास्टिंग आप बना सकते हो अपने मेकअप को। एंड अगर आप मेकअप नहीं करना ज़्यादा पसंद करते तो compact को दो तरह से यूज़ करके, वेट एंड ड्राई दोनों तरह से यूज़ कर सकते हो। आपको कुछ भी नहीं करना, आप जस्ट मॉइस्चराइज़र लगाइए अपने फेस पर, compact लगाइए। अभी मैंने फेस पर देखिए फाउंडेशन वगैरह कुछ नहीं लगाया हुआ, compact लगाया हुआ है एंड सिर्फ मॉइस्चराइज़र के ऊपर। एंड इतनी अच्छी कवरेज देता है, पिगमेंट बहुत अच्छी आती है। टू इसके अंदर शेड्स मिल जाती हैं आपको इस बॉक्स के अंदर, एक तो है शिमरिंग में एंड एक है मैटे में। एंड आप इसे स्पॉन्ज को गीला करके भी फेस पर अप्लाई कर सकते हो और आप इसे नॉर्मल ऐसे भी ड्राई में भी अप्लाई कर सकते हो। दोनों ही तरह से कवरेज अच्छी आती ही आती है। अगर आप इसे समर्स में अप्लाई कर रहे हो तो मैं कहूँगी कि ड्राई compact ही यूज़ कीजिए, लेकिन अगर आप विंटर्स में ट्राई कर रहे हो फेस पर compact तो आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए, वो ज़्यादा बेस्ट रहता है, क्योंकि विंटर्स में स्किन जो है ना बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, जिससे कि आपकी स्किन पर भी ड्राइनेस आपको फील नहीं होगी। और अगर बात की जाए इसकी तो ये कुछ आउटर पैकेजिंग तो कुछ इस टाइप की मैंने आपको दिखा दी है एंड इसकी इंटरनल पैकेजिंग कुछ इस टाइप की है। अगर मैं बात करूँ इसके ड्रॉबैक की, सिर्फ इसका एक ही ड्रॉबैक है, इसके अंदर मुझे मिरर नहीं मिला है, नॉर्मली जो हर compact में मिलता है।
लेकिन इसके अंदर मिरर नहीं है, तो ये इसका एक ड्रॉबैक है। अदरवाइज़ इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी पिगमेंट देता है, बहुत अच्छी कवरेज देता है। तो कुछ इस तरह की इंटरनल पैकेजिंग में आता है। तो यहाँ से इसे ओपन करेंगे एंड ओपन करने के बाद इसके साथ जो स्पॉन्ज मिलता है तो वो दिया गया है, जो कि हर compact में होता है। एंड इसके ऊपर एक प्रोटेक्शन शीट दी गई है, जिससे कि आप इसके ऊपर स्पॉन्ज रख सकते हैं, जिससे कि आपका जो compact है इस पर एक्स्ट्रा नहीं लगेगा। एंड इसके बाद एक शेड यहाँ दी गई है जो कि काफ़ी आपकी स्किन टोन से मैच करके आप इसे ले सकते हैं। इसके अंदर बहुत सारी शेड्स अवेलेबल है, तो मैंने अपनी स्किन टोन से मैच करके लिया है। देखिए, सिर्फ एक शेड आपको थोड़ा सा उसको लाइट लेना होता है, जिससे कि आपकी फेस पर कवरेज अच्छी आए। एंड जैसे ही हम इसे ऊपर से उठाते हैं तो एक और इसके अंदर शेड है जो कि शिमरिंग में है। शेड दोनों सेम है, ये शिमरिंग में है। अगर आपको नाइट मेकअप करना है, हैवी मेकअप करना है तो आप शिमरिंग यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप मैटे वाला यूज़ कर सकते हैं। दोनों ही काफ़ी प्यारी लुक देते हैं। और अगर बात की जाए कि इसको किस किस टाइप से आप यूज़ कर सकते हो, तो मैं अभी आपको तीन टाइप से इसको यूज़ करके दिखाती हूँ। तीनों टाइप से ही बहुत अच्छी कवरेज आती है, पिगमेंट आती है।
तो स्टेप वन में है कि आप इसे नॉर्मल तरीके से लगा सकते हैं। जस्ट इसके अंदर जो स्पॉन्ज है उसको बस हल्का सा टैप करेंगे और अपने फेस पर लगा लीजिए। स्पॉन्ज से लगाते हैं तो एक्स्ट्रा नहीं लगता है, जितना लगाना चाहिए उतना ही लगता है और कवरेज अच्छी आती है। एंड सेकंड स्टेप है ब्रश। ब्रश को compact लगाना है एंड उसके बाद एक्स्ट्रा में टैप करके उसको रिमूव कर देना, ताकि एक्स्ट्रा जो compact इस पर लगा है वो टैप करके रिमूव हो जाए और उसके बाद जितना भी सफिशिएंट है वो आपके फेस पर लग जाए। तो इससे कवरेज अच्छी आती है। एंड अगर आपको ब्रश करना यूज़ कंफर्टेबल लगता है तो आप ब्रश से भी लगा सकते हैं। एंड थर्ड है, अगर आप अपने फेस पर मॉइस्चराइज़र लगाते हो और इसको सिर्फ और सिर्फ अगर आप विंटर्स में ट्राई कर रहे हो तो ये मैं सजेस्ट करूँगी। सबसे पहले आपको स्पंज को करना है गीला, तो मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा स्पंज ले लिया है जो कि मेरे पास था। अगर नहीं है तो आप सेम स्पंज जो आता है compact के साथ वो भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मेरे पास रखा था तो मैंने वही यूज़ किया है। एंड इससे भी कवरेज काफ़ी अच्छी आती है, यानी काफ़ी अच्छी लॉन्ग लास्टिक भी रहता है एंड ये स्किन को ड्राई भी बिल्कुल नहीं करता है।
सो गाइस, तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब के साथ जो बेल आइकन दिया गया है उसे भी प्रेस कर लेना, ताकि आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए लाती रहती हूँ काफ़ी नए अच्छे इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट का review और होनेस्टली review शेयर करती हूँ, जो कि मैंने उस चीज़ों के बारे में ऑब्जर्व किया होता है, उसको यूज़ करने के बाद आपके साथ होनेस्टली उसका review शेयर करती हूँ। सो, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी के लिए इतना ही था। Thank you for watching, bye bye, take care.